नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel study for knowledge पर। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए एक नया वीडियो लेके हाजिर हुआ हूँ। आज मैं मूल या प्राथमिक अवधारणा के क्रम में समूह विषय पर आपसे चर्चा करूँगा। देखते हैं कि समूह क्या है। समूह व्यक्तियों का संग्रह है जिनके बीच कोई न कोई सामाजिक संबंध पाया जाता है। अर्थात जहाँ कहीं भी व्यक्तियों का संग्रह होगा और उनके बीच में कोई सामाजिक संबंध अगर मिलता है तो वह समूह होगा। समूह मनुष्य के जीवन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ होती है। बिना समूह के मनुष्य के जीवन की कल्पना नहीं की जा सकती है। समूह के द्वारा ही व्यक्ति अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करता है। अर्थात अगर समूह ना हो तो मानव अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं कर पाएगा। छोटे छोटे समूह जो बनते बिगड़ते रहते हैं, मनुष्य उन्हीं के थ्रू अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करता है। इसकी परिभाषा को देखें तो मैकाइवर एवं पेज ने कहा है कि समूह से तात्पर्य व्यक्तियों के ऐसे संग्रह से है जो एक दूसरे के साथ सामाजिक संबंध स्थापित करते हैं। तो मैकाइवर और पेज की भी परिभाषा में आप देख रहे हैं कि व्यक्तियों के ऐसे संग्रह, पहली बात, और दूसरी बात तो कह रहे हैं कि एक दूसरे के साथ सामाजिक संबंध स्थापित करते हैं। तो ये दो चीज़ें महत्वपूर्ण हैं। मैकाइवर एवं पेज ने जो बात कही है कि समूह के लिए ये चीज़ें जरूरी हैं। आगवन एवं निमकाम की परिभाषा देखते हैं कि वे क्या कहते हैं कि जब दो या दो से अधिक व्यक्ति, यहाँ भी बात आ रही है व्यक्तियों की, दो या दो से अधिक व्यक्ति एक साथ मिलते हैं और एक दूसरे पर प्रभाव डालते हैं। अब एक साथ मिलते हैं और एक दूसरे पर प्रभाव डालते हैं तो प्रभाव किस सेंस में डालेंगे? प्रभाव जब वो एक दूसरे के साथ अंतःक्रिया करेंगे तभी वो एक दूसरे के साथ संबंध स्थापित करेंगे, और जब संबंध स्थापित होगा तो वो एक दूसरे पर प्रभाव भी डालेंगे। तो इस प्रकार से समूह का निर्माण हो जाता है। तो आगवन और निमकाफ की भी परिभाषा में दो चीज़ें आती हैं कि दो या दो से अधिक व्यक्ति और वह एक दूसरे पर प्रभाव डालते हैं, अर्थात सामाजिक संबंध स्थापित करते हैं। तीसरे विद्वान हैं Harry M Johnson. Harry M Johnson की परिभाषा है कि समूह निर्माण के लिए आपसी सहयोग होना आवश्यक है। देखिए, यहाँ उन्होंने व्यक्तियों की बात नहीं की, लेकिन कहा कि आपसी सहयोग होना आवश्यक है। अब बात अगर इसको निकाला जाए तो देखा जाए तो आपसी सहयोग कब होगा? जब लोग एक से अधिक व्यक्ति, ठीक है, आपस में मिलेंगे। जब एक से अधिक व्यक्ति आप आपस में मिलेंगे तो उनके बीच में आपसी सहयोग होगा। आपसी सहयोग कब होगा? जब उनके बीच में सामाजिक संबंध बनेंगे। तो यहाँ भी वही बात आ रही है। तो देखा जाए समूह निर्माण के लिए दो चीज़ महत्वपूर्ण है, व्यक्तियों का जो समूह होना चाहिए, दो या दो से अधिक व्यक्ति होने चाहिए और उनके बीच में कोई न कोई सामाजिक संबंध होना चाहिए। मर्टन ने समूह के निर्माण के लिए तीन बातों का आवश्यक बताया है, जिक्र किया है उन्होंने। कौन कौन से देखते हैं आगे कि दो या दो से अधिक व्यक्तियों का होना, मतलब समूह के निर्माण के लिए दो या दो से अधिक व्यक्तियों का होना, पहली बात। दूसरी बात, इनके बीच सामाजिक संबंध का पाया जाना। अब सामाजिक संबंध जो है वो व्यक्तियों के बीच होने वाली अंतःक्रिया से होता है। दो चीजें हो गई, दो या दो से अधिक व्यक्ति और दूसरा सामाजिक संबंध का पाया जाना। तीसरी महत्वपूर्ण बात मर्टन ने कही है कि किसी समूह का सदस्य होने के लिए यह आवश्यक है। ये समूह के सदस्य की बात कर रहे हैं, समूह का निर्माण तो हो गया, लेकिन समूह का सदस्य बनने के लिए यह आवश्यक है कि व्यक्ति स्वयं उस समूह का सदस्य अपने को समझे, अर्थात उस समूह के प्रति अपनी हम की भावना उसकी हो, तथा समूह के अन्य सदस्य, अब जो समूह के अन्य सदस्य हैं तो दूसरे तथा दूसरे समूह के सदस्य, उस समूह के सदस्य और दूसरे समूह के भी सदस्य उसे उस समूह का सदस्य समझें। यह मर्टन ने एक तीसरी बात कही है, यह भी एक महत्वपूर्ण है। तो मर्टन के कभी-कभी ये आता है कि मर्टन ने समूह के निर्माण के लिए कितनी शर्तों का उल्लेख किया है, तो तीन शर्तों का उल्लेख किया है। आगे देखते हैं कि समूहों का वर्गीकरण कैसे हुआ है। अब देखते हैं कि समूहों का जो वर्गीकरण है वो पहला है सदस्यों की संख्या के आधार पर। एक वर्गीकरण होता है सदस्यों की संख्या के आधार पर, तो समूह सदस्यों की संख्या के आधार पर छोटे भी हो सकते हैं और बड़े भी हो सकते हैं। जॉर्ज सिमेल, जॉनसन तथा होमन्स ने छोटे समूहों को प्राथमिकता दी है और इन्हें ही समाज के लिए महत्वपूर्ण माना। होमन्स ने तो पांच छोटे समूहों का भी अध्ययन किया था और उनके आधार पर अपनी बात कही थी। होमन्स ने कहा कि मनुष्य की समाज में जो निरंतरता है वो इन केवल छोटे समूहों के द्वारा ही पाई जाती है, ठीक है। और उन्होंने कहा कि तमाम परिवर्तन जो ऐतिहासिक विकास क्रम में परिवर्तन होते आए हैं, इन तमाम परिवर्तनों के बावजूद जो छोटे समूह है उन्होंने अपने अस्तित्व को बचा के रखा है। वो कहते हैं कि जो छोटे समूह हैं वो समाज की मौलिक इकाई हैं, इनके सदस्यों में सक्रियता पाई जाती है, अर्थात एक दूसरे के प्रति सामाजिक संबंध बराबर बनाते रहते हैं, सामाजिक संबंध मजबूत हो जाते हैं इनके बीच में, इनके बीच में भावनाएं प्रधान होती हैं, भावना प्रधान होते हैं, ये छोटे समूह चूँकि होते हैं और लोग एकता के सूत्र में बंधे होते हैं। अब इसके उदाहरण के रूप में कहा जाता है जैसे परिवार, ठीक है, इसका बहुत बढ़िया उदाहरण है परिवार का।
अब सदस्यों की संख्या के आधार पर मैकाइवर एवं पेज ने बड़े समूह की चर्चा की और उन्होंने राष्ट्र और प्रांत को, राष्ट्र और प्रांत को बड़े समूह का उदाहरण माना है। ठीक है, आगे देखते हैं। दूसरा है अस्थायित्व के आधार पर। अब अस्थायित्व के आधार पर देखें तो अस्थायित्व के आधार पर समूह को दो समूहों में बांटा सकता है, दो भागों में बांटा जा सकता है, एक अस्थाई और दूसरा अस्थाई। परिवार, नातेदारी, शिक्षण संस्था, इस प्रकार की जितने भी हैं वह अस्थाई समूह के उदाहरण हैं। और भीड़ जो कभी-कभी बन जाते हैं, थोड़े समय के लिए बनते हैं, जैसे श्रोता समूह हो गया, रेलवे के प्लेटफार्म पे कुछ लोग मिल गए, ठीक है, बस में मिल गए, तो ये सब क्या है, अस्थाई समूह के उदाहरण हैं। कुछ समूह जो होते हैं वो विशिष्ट उद्देश्य के लेकर बनाए जाते हैं और उद्देश्य की पूर्ति होते ही वो स्वतः समाप्त हो जाते हैं। ऐसे समूहों को अस्थाई समूह कहते हैं। ठीक है, वो कुछ ही देर में बने और फिर कुछ के बाद समाप्त हो गए। मान लीजिए बस में आप सफ़र कर रहे हैं, बस में आप किसी, आप यात्रा कर रहे हैं तो आपका एक समूह बन गया और जब आप बस से उतर गए तो आपका समूह खत्म हो गया। बाटोमोर ने अस्थाई समूह और अस्थाई समूह के बीच में एक नया समूह बताया कि अर्ध समूह या आभासी समूह, स्यूडो group की अवधारणा दी बाटोमोर ने। बहुत ध्यान देने की बात है क्योंकि अर्ध समूह या आभासी समूह की अवधारणा किसने दी, यह प्रश्न पूछा जाता है। अब अर्ध समूह क्या है कि अर्ध समूह जो है व्यक्तियों का ऐसा समूह है जिसमें संगठन का अभाव पाया जाता है। ये क्या होता है कि अस्थाई और अस्थाई समूह के बीच का होता है। ये, ये अर्ध समूह जो है इसमें संगठन का अभाव आ जाता है और जागरूकता का अभाव होता है। ठीक है, और ये, ये चूंकि ऐसे अर्ध समूह होते हैं तो ये कभी भी जो है वो संगठित समूह बन सकते हैं। अगर हम देखें इसके उदाहरण के रूप में तो सामाजिक वर्ग है, प्रस्थित समूह है, आयु समूह, लिंग समूह आदि, ये जो लोग हैं ये अर्ध समूह के उदाहरण हैं और इनमें कभी भी ये संगठन बनने की क्षमता बनी रहती है। जैसे कोई, कोई बात आ जाए तो लिंग के आधार पर कोई समूह बन जाए या सामाजिक वर्ग ही है कोई, वो एक दबाव समूह या राजनीतिक दल बन जाए, तो उसके समूह बनने की गुंजाइश, उसमें संगठन बनने की गुंजाइश उसकी हमेशा बनी रहती है, कभी भी ये बन जा सकता है। ठीक है, तीसरा देखते हैं कि हम की भावना के आधार पर। अब हम की भावना के आधार पर समनर ने इसके, इसका विभाजन किया है। हम की भावना के आधार पर उन्होंने समूहों को दो भागों में बांटा। पहला उन्होंने दिया अंतः समूह और दूसरा बाह्य समूह। अंतः समूह को हम, हम समूह और बाह्य समूह को वह समूह कहते हैं।
जिन समूहों को लोग अपना समझते हैं, कोई भी समूह जिसको आप अपना, जिस अपना मानिए, तो वो आपके लिए आपका अंतः समूह, और जो उससे बाहर का है तो वो क्या होता है आपके लिए बाह्य समूह होता है, वह समूह होता है जिन्हें आप अपना नहीं समझते हैं। अब अंतः समूह के जो सदस्य होते हैं वो उनमें क्या होता है, उनमें हम की भावना पाई जाती है कि ये हमारा है, ये हमारा समूह है। अंतः समूह के सदस्यों में एकता पाई जाती है, चूँकि हम की भावना होती है तो उनमें संबंध भी मजबूत होते हैं, उनमें जो है वो एकता बहुत प्रगाढ़ होती है, मजबूत होती है। और जो अंतः समूह के सदस्य होते हैं वो एक सामान्य नियमों का पालन करते हैं, एक जैसे नियमों का पालन करते हैं। अंत ये ये जो समूह होता है, अंतः समूह जो होता है, इसके जो है वो सहयोगी और मित्रवत संबंध पाया जाता है। जबकि दूसरा समूह जो है, जो आपका बाह्य समूह होता है, उसके प्रति घृणा, द्वेष, प्रतिद्वंदिता, भय, शंका आदि की भावना उसमें पाई जाती है। अब अब देखिए यहाँ अंतः समूह का जो उदाहरण है कि हमारा परिवार, हमारी कक्षा, हमारा कॉलेज, हमारा देश, हमारा राजनीतिक दल, ठीक है, इस तरीके से जहाँ भी ये हमारा, जिसके हम हम माने कि ये हम इसके सदस्य हैं, तो वो होता है अंतः समूह। ठीक है, अंतः समूह और बाह्य समूह का कोई निश्चित आकार नहीं होता, अर्थात ये बड़ा भी हो सकता है और छोटा भी हो सकता है। आगे देखते हैं प्रकार्यात्मक आधार पर। अभी आपने देखा संगठन के आधार पर, अब देखते हैं प्रकार्यात्मक आधार पर। प्रकार्यात्मक आधार पर गिलिन एवं गिलिन ने समूहों को दो भागों में, ऐच्छिक तथा अनैच्छिक में वर्गीकृत किया है। ये आता है कि ऐच्छिक तथा अनैच्छिक समूह का जो है वर्गीकरण किसने दिया, तो गिलिन एवं गिल, गिलिन ने। जिन समूहों से व्यक्ति की आवश्यकताओं की पूर्ति होती है, जिसके कारण व्यक्ति उसका सदस्य बन जाता है, अर्थात हम अपनी इच्छा से जिस जिन समूहों के सदस्य बन जाते हैं वो हमारा ऐच्छिक समूह होता है। और इन हम क्यों बनते हैं, क्योंकि उन समूहों से हमारी आवश्यकताओं की पूर्ति होती है, इसलिए वो हमारे लिए ऐच्छिक समूह बन होता है। और जिन समूहों का सदस्य हम नहीं बनना चाहते हैं वो हमारा अनैच्छिक समूह होता है। पांचवा है आकांक्षा के आधार पर। अब ये आकांक्षा के आधार पर जो समूह बनते हैं, इसमें मर्टन ने एक, एक संदर्भ समूह की अवधारणा प्रस्तुत की, ठीक है, और इसकी विवेचना की है संदर्भ समूह की। संदर्भ समूह की अवधारणा जो है वो हर्बर्ट हाइमन ने दी है, लेकिन इसकी विवेचना जो है वो मर्टन ने की।
अब संदर्भ समूह वह समूह है जिसका कोई व्यक्ति सदस्य नहीं होता। संदर्भ समूह ऐसा समूह होता है जिसका व्यक्ति सदस्य नहीं होता, लेकिन उसकी सदस्यता प्राप्त करने की वह आकांक्षा रखता है, उसे ही संदर्भ समूह कहते हैं। संदर्भ समूह से जो अन्य विद्वान हैं वो स्टाउफर, सैरिफ एवं सेरिफ तथा ऑटो क्लाइनबर्ग, ये सब भी संदर्भ समूह से जुड़े हैं और इन्होंने संदर्भ समूह के संबंध में कुछ न कुछ बात कही है। मर्टन ने कहा कि जो संदर्भ समूह है उन, उनका निर्माण जो है वो सापेक्षहीनता की वजह से होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। संदर्भ समूह सदैव सापेक्षहीनता के कारण से नहीं बल्कि महत्वाकांक्षा के कारण से भी बनता है। जैसे, जैसे आप किसी नौकरी में हो और आप उससे ऊंची नौकरी पाना चाहते हैं, तो आप ऊंची नौकरी के प्रति अपनी जो है महत्वाकांक्षा आपके पास है, तो उस महत्वाकांक्षा के आधार पर आप उसका सदस्य बनना चाहते हैं, तो वो, वो आपके लिए संदर्भ समूह है। अर्थात अभी आप उसके सदस्य नहीं हैं, लेकिन आप उसकी सदस्यता प्राप्त करना चाहते हैं, ये आपकी आकांक्षा हुई महत्वाकांक्षा के आधार पर। छठा है सामाजिक संबंधों के आधार पर। समूह का जो निर्माण होता है वो सामाजिक संबंधों के आधार पर। इसमें चार्ल्स कूले ने कहा है कि चार्ल्स कूले ने संबंधों की घनिष्ठता के आधार पर प्राथमिक समूह की अवधारणा प्रस्तुत की थी, संबंधों की घनिष्ठता के आधार पर। आगे चलकर प्राथमिक समूह से भिन्न जो विशेषताएं थी उनके लिए द्वितीयक समूह का प्रयोग किया जाने लगा। तो इस प्रकार यह स्पष्ट है कि आप देखिए कि कूले ने केवल प्राथमिक समूह की अवधारणा दी थी। कभी-कभी ये आता है कि कूले प्राथमिक एवं द्वितीयक समूह की अवधारणा किसने दी, तो प्राथमिक समूह की ही केवल अवधारणा कूले ने दी है, द्वितीयक समूह की नहीं दी। लेकिन चूंकि जो कूले ने प्राथमिक समूह की विशेषताएं बात बताई थी, उससे जो भिन्न विशेषताएं हैं उनके लिए बाद में चलकर द्वितीयक समूह का वो संबोधन होने लगा। इसलिए कह दिया जाता है कि प्राथमिक एवं द्वितीयक समूह की अवधारणा कूले ने दी, लेकिन वास्तव में कूले ने केवल प्राथमिक समूह की अवधारणा दी थी। ठीक है, क्लियर। कूले ने यह जो प्राथमिक समूह की अवधारणा दी थी, ये अपनी पुस्तक उन्होंने सोशल ऑर्गेनाइजेशन जो उन्हें उन्होंने 1909 में लिखी थी, उसमें प्राथमिक समूह की अवधारणा प्रस्तुत की थी। प्राथमिक समूह के जो सदस्य होते हैं उनमें आमने सामने के संबंध पाए जाते हैं। जैसे आमने सामने का संबंध जहाँ भी पाया जाता है वह प्राथमिक समूह होता है। इसका उदाहरण भी कूले ने दिया। उन्होंने कहा कि परिवार, पड़ोस, क्रीड़ा समूह, ये सब जो क्या है ये प्राथमिक समूह के उदाहरण हैं। अगर हम देखें कि द्वितीयक समूह क्या होते हैं, तो द्वितीयक समूह वह होते हैं जिनके सदस्यों के बीच अवैयक्तिक एवं औपचारिक संबंध पाया जाता है, अर्थात उनमें व्यक्तिगत संबंध नहीं पाया जाता, अवैयक्तिक पाए जाते हैं और औपचारिक किसी नियम के आधार पर पाए जाते हैं कि बस अनौपचारिकता उनमें नहीं होती, किसी उद्देश्य के लिए वो समूह बनते हैं।
द्वितीयक समूह जो है व्यक्ति के जीवन के एक पक्ष से संबंधित होता है, अस्थायी तथा विशेष हितों की पूर्ति के लिए, ठीक है, विशेष हितों की पूर्ति के लिए वो समूह बनता है। तो दोस्तों यहाँ हमारा ये वीडियो समूह से संबंधित समाप्त होता है। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करिए। साथ ही बेल आइकन को दबाना न भूलें, जिससे कि आपको आगे आने वाले वीडियो की जानकारी ताज़ा तरीन प्राप्त होती रहे। धन्यवाद दोस्तों।